Hello friends, myself Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, working as a gynaecologist since last 15 years. Friends, आज हम बात करने जा रहे हैं प्रेगनेंसी में खरबूजा खाने के बारे में। ओपीडी में बहुत से मरीज़ आते हैं और अभी खरबूजे का सीज़न चल रहा है। बहुत सारे खरबूजे, ताज़ा फल हमें मार्केट में देखने को मिलते हैं, बट पता नहीं खरबूजे के साथ कुछ एक मिथ एसोसिएटेड है कि लोगों को लगता है कि प्रेगनेंसी में खरबूजा खाने से कहीं उनको अबॉर्शन तो नहीं हो जाएगा या कहीं उनके बच्चे को कोई नुकसान तो नहीं हो जाएगा। तो आज इस वीडियो में हम यही बात करने जा रहे हैं कि प्रेगनेंसी में क्या खरबूजा खाया जा सकता है और खा सकते हैं तो कैसे खाना चाहिए, कितना खाना चाहिए और खाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो इस वीडियो में बने रहिए हमारे साथ, आपको पूरी जानकारी खरबूजे के बारे में इस वीडियो में हम देने जा रहे हैं। सबसे पहला सवाल आता है कि आखिर खरबूजा खाने के लिए मना क्यों किया जाता है। खरबूजा एज सच बहुत अच्छा फल है, बहुत न्यूट्रिशियस है, बहुत फ़ायदेमंद है, बट अगर कच्चा खरबूजा आप खाते हैं तो शायद नुकसान हो सकता है। दूसरा, खरबूजा का जो छिलका होता है उसके अंदर एक लिस्टीरिया, लिस्टीरिया नाम का बैक्टीरिया पाया जाता है जो कि इन्फेक्शन कर सकता है, बच्चे को भी इन्फेक्शन पहुंच सकता है, इसलिए कई बार इसको खाने के लिए मना किया जाता है। बट इसका सीधा सा ऑप्शन है कि आप जब भी मार्केट से आप खरबूजा लेके आते हैं आप उसे अच्छे से धोइए, जो वेजिटेबल क्लीनर्स सॉल्यूशंस आते हैं उससे भी धो सकते हैं और अच्छे से आप धो के सुखा दीजिए। और उसके बाद जब भी आप इसे खाती हैं तो आप फ्रेश कट कीजिए और पूरा छिलका पूरा उतार के अंदर का जो सॉफ्ट पीस है, जो कि इसको खरबूजे का जो पल्प है, सिर्फ वो ही हमें खाना होता है। और हमेशा रखा हुआ कभी भी नहीं खाना होता है खरबूजा, ताज़ा काट के ही खाना होता है। अगर आपसे डायरेक्ट नहीं खाया जाए तो आप इसका स्मूदी बना सकती हैं या शेक बना सकती हैं, आप इसका फ्रूट चाट बना सकती हैं या इसको दही में डाल के भी आप ले सकती हैं। तो ऐसे कई तरीके हैं जिससे कि आप खरबूजा खा सकती हैं। खरबूजा तो आपने जान लिया कि आप प्रेगनेंसी में खा सकती हैं, बट क्या आपको अभी ये पता चला है कि इसमें क्या-क्या फ़ायदे हैं, कितने गुण हैं खरबूजे के अंदर? kharbuja is a super food, super nutritious food, क्योंकि इसमें बहुत सारे विटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं, कैल्शियम है, आयरन है, प्रोटीन है, फाइबर्स हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स हैं। तो खरबूजे के अंदर वो सब कुछ है जो कि हमें चाहिए, जो कि एक प्रेग्नेंट लेडी को खाना चाहिए, जिससे कि उसके बाकी जितनी भी कमियां हैं वो सारी पूरी हो सके। तो सबसे पहले जो खरबूजा खाने का फ़ायदा है कि खरबूजे के अंदर होता है फोलिक एसिड। फोलिक एसिड हमारे दिमाग के लिए और तंत्रिका सिस्टम के लिए बहुत ज़रूरी होता है और फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर यानी पहली तिमाही के अंदर हर लेडी को फोलिक एसिड की गोली लिखी जाती है, जो कि बच्चे के ब्रेन डेवलपमेंट के लिए, न्यूरल डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो अगर आप फर्स्ट ट्राइमेस्टर यानी पहले शुरू के तीन महीने में खरबूजा अगर खाती हैं तो फोलिक एसिड की डिमांड पूरी होगी और आपके बच्चे का विकास अच्छा होगा।
वहीं फोलिक एसिड आखिरी तीन महीनों में प्री मैच्योर लेबर यानी कि जल्दी डिलीवरी होने को रोकता है और खून बढ़ने की को भी प्रमोट करता है, यानी कि जो आरबीसी जो रेड ब्लड सेल्स होती है उनको बनने के लिए भी फोलिक एसिड की ज़रूरत होती है, तो एनीमिया से भी आपको बचाता है। खरबूजे के अंदर जो दूसरा इंपॉर्टेंट पोषक तत्व होता है वो होता है कैल्शियम और फास्फोरस। और कैल्शियम और फास्फोरस बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं कि प्रेगनेंसी के थ्रू आउट प्रेगनेंसी कैल्शियम की गोलियां लेने के लिए बोला जाता है, क्योंकि उससे आपके बच्चे की हड्डियाँ और आपकी हड्डियाँ मजबूत बनी रहती है। तो कैल्शियम का एक बहुत अच्छा सोर्स है खरबूजा, तो आप पूरे प्रेगनेंसी में दूसरे ट्राइमेस्टर तीसरे ट्राइमेस्टर में खा सकती हैं ताकि आपको कैल्शियम और फॉस्फेट की मात्रा पूरी बनी रहे। इसके अलावा खरबूजे के अंदर आयरन होता है, आयरन से आपका आरबीसीज यानी कि खून का निर्माण होता है, ब्लड सेल्स बनती हैं, जिससे कि एनीमिया की कमी पूरी होती है। इसके अलावा खरबूजे के अंदर कई तरह के एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। एंटीऑक्सीडेंट्स आपके बीपी को कम करते हैं, आपके बच्चे की ग्रोथ को अच्छा करते हैं। इसके अलावा खरबूजे के अंदर एक ऑक्सीकाइन नाम का केमिकल पाया जाता है जो कि हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है और हमें रोगों से लड़ने की शक्ति प्रदान करता है। तो कोविड के टाइम पे बड़ा इंपॉर्टेंट था कि आप खरबूजा खाते, तो हो सकता है कि आपको इस कोरोना से काफ़ी बचाव होता, क्योंकि उस टाइम पे इम्यूनिटी की कमी के कारण कोविड का इन्फेक्शन था। लेकिन इसके अलावा कोविड के अलावा भी बहुत सारे ऐसे वायरसेस हैं और बहुत सारे इन्फेक्शन हैं जो इम्यूनिटी स्ट्रांग होने के कारण अपन अपने शरीर को उससे बचा सकते हैं। और वैसे भी प्रेगनेंसी एक इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज स्टेट होती है, यानी कि प्रेगनेंसी में थोड़ा सा रोगों से लड़ने की शक्ति कम हो जाती है, तो ये उसको बूस्टअप करेगा, तो आपको सपोर्ट मिलेगा। इसके अलावा खरबूजे के अंदर बहुत सारे फाइबर्स होते हैं जो कि अगर आपकी अगर कॉन्स्टिपेशन की समस्या है यानी आपको पॉटी ठीक से नहीं आती है तो भी ये फाइबर्स आपको फ़ायदा करेंगे। और खरबूजे के अंदर 90 परसेंट वाटर होता है, तो जैसे आप खरबूजा खाते हैं तो आपके शरीर में पानी की मात्रा को भी ये पूर्ति करता है। इसलिए गर्मियों के समय में खरबूजा खाना, तरबूज खाना बहुत फ़ायदेमंद होता है क्योंकि इनमें 90 परसेंट वाटर होता है। इसके अलावा खरबूजे के अंदर एक फाइटोकेमिकल्स और होते हैं जो कि वेट लॉस करने में मदद करते हैं, यानी कि अगर प्रेगनेंसी के दौरान अगर आप बहुत ज़्यादा वेट गेन कर रही हैं तो ये वेट को कंट्रोल कर सकता है और आपको न्यूट्रिशंस भी काफ़ी सारे देता है। Vitamin B one, B two, B six और बी ट्वेल्व ये सारे के सारे खरबूजे के अंदर पाए जाते हैं जो कि अपने सेंट्रल नर्वस सिस्टम को इम्प्रूव करते हैं, ब्लड सेल्स के सिंथेसिस में यानी कि खून को बनने में बहुत ज़्यादा फ़ायदा करते हैं। तो इस प्रकार से भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा विटामिन सी काफ़ी मात्रा में पाया जाता है, विटामिन के पाया जाता है। विटामिन के और विटामिन सी भी खून बनने के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं और एक थोड़ा खून को पतला रखने में भी फ़ायदा करते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान खून के थक्के बनने की संभावनाएं थोड़ी बढ़ जाती है। इसलिए अगर विटामिन सी और विटामिन के की मात्रा अगर सही लेती हैं तो खून थोड़ा पतला रहता है, तो खून का सर्कुलेशन बना रहता है और खून के थक्के बनने की संभावनाएँ काफ़ी कम हो जाती हैं। तो इस प्रकार से आपने जाना कि खरबूजा खाने के कितने सारे फ़ायदे, आपको एनीमिया नहीं होता, कॉन्स्टिपेशन नहीं होगा, आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम इंप्रूव हो जाता है, आपके ब्लड सेल्स यानी कि खून अधिक मात्रा में बनने लगता है, इम्यूनिटी आपकी बढ़ जाती है, हड्डियाँ आपकी मजबूत हो जाती हैं। तो इस तरीके से पावर पैक फूड है, लेकिन बहुत अधिक मात्रा में खरबूजा खाने से नुकसान भी हो सकता है। इसलिए हमेशा मॉडरेट अमाउंट में ही कोई भी चीज़ खानी चाहिए। हमारे वैसे भी बड़े बूढ़े कह के गए हैं कि अति हर चीज़ की बुरी होती है, तो बहुत ज़्यादा मात्रा में खरबूजा नहीं खाना है, क्योंकि अगर आप इसको बहुत ज़्यादा खाते हैं तो आपके अगर बहुत ज़्यादा फाइबर होगा तो आपको फ्लैटुलेंस हो सकता है, गैस बनने की समस्या हो सकती है, डायरिया आपको हो सकता है और हो सकता है कि आपको उल्टी वगैरह की भी शिकायत हो जाए। और अगर आप डायबिटिक है तो उसमें शुगर कंटेंट ज़्यादा होने के कारण आपका डायबिटीज़ का लेवल यानी कि ब्लड शुगर का लेवल थोड़ा बढ़ सकता है। तो अगर आप डायबिटिक हैं तो खरबूजा खाना आप अवॉइड कर सकती हैं या कम खाएं। पूरे दिन भर में आप 100 से 200 ग्राम तक खरबूजा आराम से खा सकती हैं, वो आपको नुकसान नहीं करेगा और आपको फ़ायदा करेगा। और इसके अलावा जब भी आपको उसको अगर बिना धोए अगर आप खा लेती हैं तो लिस्टीरिया बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो सकता है जो कि नुकसानदेह हो सकता है। इसलिए मॉडरेट अमाउंट में आप खरबूजे का सेवन कर सकती हैं, जो आपको और आपके बच्चे को पोषण देगा और फ़ायदा देगा। मैं समझती हूँ कि ये जानकारी आपके लिए फ़ायदेमंद रही होगी। फिर भी अगर आपके कोई और क्वेश्चंस हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। आपसे फिर मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।